एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GT Guruji पर, जहां G for grammar and T for translation आप सबको मिलते हैं। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त, आपका translation गुरु प्रभात कुमार सिंह, और आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं Oxford Junior English Translation के exercise 71 के सॉल्यूशन को। तो चलिए बिना आपका टाइम लिए हम शुरू करते हैं। इसमें ध्यान में रखेंगे थोड़ा सा मिक्स वाला है तो आपको थोड़ा आराम से मिलाएंगे। मैं यदि फास्ट भी कर बोल दूं तो इसका सोल्यूशन है, आप पॉज करके इसको मैच कर लें। चलिए सबसे पहला है वह जाने को है, जाने को है या जाने वाला है, इसमें इज एम आर टू लगता है, इज एम आर के साथ टू लगता है, यानी ही इज़ टू गो। उसे जाना है ना है या पड़ता है तो उसमें हैव हैज के साथ टू लगाना पड़ता है, तो यहाँ पर ही हैज़ टू गो। मुझे पढ़ना है, आई हैव टू रीड। मुझे सोना है, आई हैव टू स्लीप। उसे काम करना है, ही हैज़ टू वर्क। आप दिल्ली जाने को हैं या जाने वाले हैं, you are to go to Delhi. वह दिल्ली जाने को है, वही वाली बात है, तो he is to go to Delhi. एक तो टू इसके लिए लगेगा कि टू प्लस we one लगता है, और दूसरा एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए, इसलिए दिल्ली में लगेगा। वह आने वाली है, शी इज़ टू कम। मोहन को जाना पड़ा, मोहन हैड टू गो। तो इस प्रकार से केवल प्रेजेंट ही नहीं है, इसमें पास्ट भी है, तो पास्ट में हैड टू हो जाएगा, और इसी प्रकार उसमें वाला या को में जो है वाज वर के साथ टू लग जाएगा। चलिए अगला है मोहन, आ, मोहन जाने वाला था तो मोहन वॉज टू गो। उसे ठहरना था, ही हैड टू स्टे। उसे भीख मांगनी पड़ी, ही हैड टू बेग। वे लोग घर बेचने वाले थे, they were to sell the house. वह परीक्षा देने वाला था, he was to appear at the exam. वे लोग मेरी सहायता करने को थे, they were to help me. उसे पटना जाना था, he had to go to Patna. तुम्हें जाना पड़ेगा, यू विल हैव टू गो। उसे यह काम करना होगा, he will have to do this work. हम लोग मैच खेलने को रहेंगे, we shall be to play the match. तो इसमें फ्यूचर वाला भी आ गया, शैल बी विल बी के साथ जो है वो हमें टू लगाना पड़ेगा। चलिए उसके बाद हमारा है, बस अब थोड़ा सा बच गया। आ, आ, क्या उसे का आपको काम करना पड़ता है, हैव यू टू वर्क। क्या वे लोग आने वाले हैं, आर दे टू कम, है ना। तो इस प्रकार से इसमें टोटल 21 थे। उम्मीद करता हूँ आपने मिला लिया होगा और आपके सही भी होंगे, हुए होंगे, जो गलत हुए होंगे उसे आपने मैच कर लिया होगा और समझ गए होंगे। फिर भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।